नवरात्री के दूसरे दिन पड़े मा ब्रम्हचारिनी की पौरानिक कथा, आज शार्दिय नवरात्री के दूसरे दिन मा दुर्गा के ब्रम्हचारिनी स्वरूप की पूजा का दिन होता है। बता देंकी ब्रहम का अर्थ तपस्यासे है, शास्त्रों की बात, जाने धर्म के साथ, आज शार्दिय नवरात्री के दूसरे दिन मा दुर्गा के ब्रहमचारिनी स्वरूप की पूजा का दिन होता है। बता देंकी ब्रहम का अर्थ तपस्यासे है, मां का ये रूप अपने भक्तों और सिद्धों को अनन्द्फल देने वाला है। इनकी उपासना से तप त्याग, वैराग्य, सदाचार और सयम की वृद्धी होती है। शास्त्रों में ब्रहमचारिनी का अर्थ तप की चारिनी यानि तप का आचरन करने वाली बताया गया है। इस कठिन तपस्या के कारण इन्हें तपश्चारिनी अर्थात ब्रम्हचारिनी नाम से अभिहित किया गया। एक हजार वर्ष तक इन्होंने केवल फल फूल खाकर बिताए और सो वर्षों तक केवल जमीन पर रहकर शाक पर निर्वाह किया। कुछ दिनों तक कठिन उपवास रखे और खुले आकाश के नीचे वर्षा और धूप के घोर कश्ट सहे। तीन हजार वर्षों तक तूटे हुए बिल्व पत्र खाए और भगवान शंकर की आराधना करती रही। इसके बाद तो उन्होंने सूखे बिल्व पत्र खाना भी छोड़ दिये। कई हजार वर्षों तक निर्जल और निराहार रहकर तपस्या करती रही। पत्तों को खाना छोड़ देने के कारण ही इनका नाम अपरना नाम पड़ गया। नवरात्री के दूसरे दिया ब्रमहचारिनी मा की कथा, कठिन तपस्या के कारण देवी का शरीर एकदम क्षीन हो गया। देवता, रिशी, सिधगन, मुनी सभी ने ब्रमहचारिनी की तपस्या को अभूत्पूर्व पुन्यकृत्या बताया, सराहना की और कहा है देवी आज तक किसी ने इस तरह की कठोर तपस्या नहीं की, ये तुम ही से ही संभव थी, तुम्हारी मनोकामना परिपूर्ण होग और भगवान चंद्र मौली शिवजी तुम्हें पती रूप में प्राप्थ होंगे, अब तपस्या छोड़ कर घर लोड़ जाओ, जल्दी तुम्हारे पिता तुम्हें बुलाने आ रहे हैं, मा ब्रमहचारिनी देवी की कृपा से सर्व सिध्धी प्राप्थ होती है, दु